ओम पित्र देपता अब्यों नमाहा दोस्तो भास्तु ग्यान गंगा यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है रात में सोते समय जादातर लोगों को सपने आते ही इन मेंसे कुछ सपने अच्छे होते ही तो कुछ ब्यादी खराब होते ही सपने सास्त्र की अंसार हर सपने का कुई न कोई मतलव जरूर होता है सपने सास्त्र में इन सपनों के भी अलग मायने बताए गए ही अगर आपको सपने में पूर्वज दिखाई देते हीं तो इसका भी एक खास मैत होता है स्वप्न सास्त के अंसार सपने में आकर पूर्वज आपको एक खास संकेत देते हैं स्वप्न सास्त के अंसार अगर आपको सपने में अपने मृतक माता पिता को देखा है तो ऐसा सपना बहुती शुम माना जाता है इसका मतलब है यह होता है कि आपको अपने कारखित्र में जल्दी ही सम्मान मिलने वाला है। आपकी मनो कामना पूरी करेंगे। अगर सपने में आपको आपकी पूरवज दिखाई देते हैं तो इसका संकेत है कि या तो उनकी कोई इच्चा अधूरी रह गई है या पिर वो आपको किसी आगामी गटना का आवास कर रहे हैं। वही सपने में पित्रों को मिठाई बाटते हुए देखना शुम माना जाता है। पित्रों के नाम से अगर आपको भी ऐसे सुपनाते हैं तो पीपल ब्रक पर जल चड़ाना प्रारम कर दें। पित्रों के नाम से आप दानपुन शुरू कर दें और गौमाता का पूजन करें ब्राम्मन को इले भी भूजन कराएं। इससे पित्र प्रसन होंगे। सुपनिसास के अंसार सपने में अपने पित्रों को मुश्कराते हुए देखना अच्छा माना जाता है। यह सपना सुब पल देने बाला माना गया है। सपने में पूरवजयों को गुस्सा करते हुए देखना सुब नहीं माना जाता। का जाता है कि अगर कोई व्यक्ति सपने में अपने पित्रों को गुस्सा करते हुए देखता है तो इसका अर्थ है कि उसके पित्र उससे खुश नहीं है। जिनके घर में पित्र दोष लगा हूँ, अगर आपको भी ऐसा स्वपनाता है, कि पित्र दुखी हैं, या पित्र आपसे कुछ मांग रहे हैं, या वो परेशान हैं, या गुस्से में, तो दोस्तों आपको हो जाना चाहिए, साबदान और तुरंत पित्रों की सांती का उपाय करना चाहिए, पित्रों की निमत पूजा करने चाहिए, पिपल ब्रक की नीचे दीपक जलाए, मिठाई चड़ाएं, उनकी परक्रमा करें, पिपल ब्रक की, साथ ही दानपुन करें, ब्रामन को वजन करें, गोमाता का पूजन करें, ये उपाय आपको तुरंत प्रारम कर द झाल झाल